Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर छात्रों का क्रमिक धरना प्रदर्शन जारी है और एक बहुत बड़ी दुख की खबर यहां से निकल कर आई है। देख सकते हैं, सीट वृद्धि और परीक्षा तारीखों को घोषित करने के लिए प्रतियोगी छात्र यहां पर लगातार बैठे हैं और अपडेट ये है कि प्रतियोगी छात्र के निधन पर शोक सातवें दिन भी जारी रहेगा अनशन। तो एक छात्र थे सुरेंद्र कुमार, इनका निधन हो गया है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर प्रतियोगी छात्रों का अनशन मंगलवार को सातवें दिन जारी रहा। TGT PGT 2022 में सीटों में वृद्धि, परीक्षा तिथि घोषित करने की मांग को लेकर छात्रों ने जमकर नारेबाजी यहां पर की। और इसमें आगे बताया गया है कि प्रतियोगी छात्र मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष विकी खान ने बताया कि क्रमिक अनशन में सातवें दिन प्रतियोगी छात्र सुरेंद्र कुमार के निधन पर शोक सभा हुई। उन्होंने कहा कि सुरेंद्र कुमार लगातार क्रमिक अनशन में आ रहे थे, अचानक से उनकी तबीयत खराब हो गई। दो दिन पहले उन्हें एसआरएन हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। सोमवार रात नौ बजे उनकी मौत हो गई। प्रतियोगी छात्रों ने दो मिनट का मौन रखा, सुरेंद्र कुमार को श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके बाद यह शपथ लिया कि यह बलिदान व्यर्थ नहीं जाने देंगे। वहीं प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधिमंडल क्रमिक अनशन कर रहा है, जिसकी अगुवाई शीतला प्रसाद ओझा कर रहे हैं। तो, तो चयन बोर्ड के दोनों गेट पर प्रदर्शन जारी है। एक तरफ प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधिमंडल जिसकी अगुवाई शीतला प्रसाद ओझा कर रहे हैं और एक तरफ प्रतियोगी छात्र मोर्चा जिसकी अगुवाई विकी खान कर रहे हैं। तो प्रतियोगी छात्र के निधन पर शोक व्यक्त किया गया है और एक बहुत बड़ी दुख की खबर निकल कर आई है कि एक छात्र जो लगातार धरने में आ रहा था, अचानक से तबीयत खराब हुई और फिर सोमवार को उनकी मौत भी हो गई है। तो ये हालत है उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी का, इसके बावजूद छात्रों का कोई सुनने वाला नहीं है। यहाँ पर शीतला प्रसाद ओझा ने ये प्रेस विज्ञप्ति शेयर की है। देख सकते हैं, TGT PGT की तैयारी कर रहे सभी छात्रों को बताना है कि क्रमिक अनशन में सुरेंद्र कुमार जी आ रहे थे, अचानक से उनकी तबीयत खराब हुई, उन्हें आर्यन हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, लेकिन सोमवार रात्रि को उनकी मृत्यु हो गई। आज उसी के संबंध में ये छात्र भी शोक व्यक्त करेंगे गेट नंबर एक पर बारह बजे। और यह लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक कि चयन बोर्ड का पोर्टल नहीं खुल जाता है और परीक्षा तारीखों का ऐलान नहीं होता है। एक और यहाँ से अपडेट इन्होंने दी है कि आज अध्यक्ष माननीय वीरेश कुमार राय से मुलाकात भी होगी और साढ़े ग्यारह बजे अध्यक्ष साहब से मिलने का समय दिया गया है। तो देखते हैं क्या जानकारी अध्यक्ष साहब देते हैं, जो भी होगी अपडेट आपको सूचना दिया जाएगा। लेकिन जो छात्र के मौत की खबर आई है इसको लेकर मैं काफ़ी दुखी हूं और अब फैसला जो भी हो सुरेंद्र कुमार की भरपाई तो कोई भी नहीं कर सकता है। तो ये रहा दोस्तों आज की वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट। क्रमिक धरना प्रदर्शन अभी भी जारी है। आज जो भी अपडेट और जानकारी होगी आपको शाम तक सूचित किया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.